अस्सलाम वालेकुम, good morning, welcome back to my channel once again. सबसे पहले Dollar Index, Dollar Index की बात सबसे पहले करेंगे क्योंकि सबसे ज़्यादा कल हलचल और सबसे ज़्यादा कल मूवमेंट Dollar Index में ही हुई थी। जैसे कि आप देख सकते हो 99.82 तक के लोज बना दिए थे कल Dollar Index ने, लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त रिकवरी आई। बॉन्ड यील्ड में एक ज़बरदस्त तेज़ी आई because market anticipate कर रही है कि इस बार जो रेट हाइक होगा वो 0.25% ना होके 0.5% होगा, जिसकी वजह से बॉन्ड यील्ड बढ़ रही है और Dollar Index में बहुत ही ज़बरदस्त एक रिकवरी आई। ज़बरदस्त रिकवरी की वजह से यूरो में एक ज़बरदस्त क्रैश भी आया, आप ये देख सकते हो। कल ऑलमोस्ट 940 तक चला गया था, लेकिन उसके बाद जब Dollar Index रिकवर हुआ तो यूरो क्रैश हो गया। अभी Dollar Index पॉजिटिव जोन में ही है, सौ डॉट तीस, हंड्रेड पॉइंट थर्टी का सपोर्ट है। मैं लिख नहीं रहा हूँ बट ओरली बता रहा हूँ। हंड्रेड पॉइंट थर्टी के नीचे अगर निकलता है और सस्टेन करता है तो वापस से हंड्रेड और हंड्रेड के नीचे जा सकता है। रेजिस्टेंस है आज का एक सौ एक नब, हंड्रेड नाइन्टी, सौ डॉट नब्बे, इसके ऊपर जाता है और सस्टेन करता है तो वापस से एक सौ एक दस की तरफ जा सकता है। फिलहाल Dollar Index वापस से पॉजिटिव जोन में आ गया है। कल वीक जोन में था, इनफैक्ट काफ़ी वीक जोन में काफ़ी दिनों से था, एक दो दिन से था, लेकिन कल की ये रिकवरी की वजह से Dollar Index पॉजिटिव जोन में आ गया। अब आते हैं गोल्ड की तरफ। यह है गोल्ड। इतना ज़बरदस्त मूवमेंट होने के बावजूद गोल्ड में एक बहुत ही ज़बरदस्त स्टेबिलिटी बनी हुई है। अगर नॉर्मल दिन होते तो अब तक गोल्ड उन्नीस सौ डॉलर के आसपास आपको दिख रहा होता because of that recovery, लेकिन नॉर्मल दिन नहीं चल रहे हैं। एक यूक्रेन रशिया का वॉर तो चल ही रहा है, ऊपर से फेड के रेट्स भी बढ़ने वाले हैं, तो गोल्ड में एक बहुत एक वो तूफान से पहले आने वाली एक खामोशी टाइप नज़र आ रही है। तो ध्यान रखिएगा, कोई भी पोजीशन ले रहे हो तो एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ लीजिएगा। आज का रेजिस्टेंस, आज का सपोर्ट चेंज है, ये वाला नहीं है जो आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है। बाकी अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, पुराने हो तो लाइक करके वीडियो देखिएगा। चलिए रेजिस्टेंस सपोर्ट देखते हैं गोल्ड का क्या है। गोल्ड का रेजिस्टेंस है आज का उन्नीस सौ छप्पन, nineteen fifty six is resistance. इसके ऊपर जाता है और सस्टेन करता है तो उन्नीस सौ सत्तर और उन्नीस सौ अस्सी तक जा सकता है। सपोर्ट है उन्नीस सौ बत्तीस, नाइनटीन थर्टी टू is support. इसके नीचे जाता है और सस्टेन करता है तो उन्नीस सौ चौबीस और उन्नीस सौ दस तक जा सकता है। फिलहाल गोल्ड वीक जोन में ही है, तो ख्याल रखिएगा। अब देख लेते हैं silver को। silver चल रही है चौबीस पचास, कल का सपोर्ट चौबीस अट्ठासी का था जो टूट चुका है। चौबीस अट्ठासी के नीचे तकरीबन चौबीस चालीस तक के लोज बनाए हैं। लेवल्स चेंज हैं आज, ऑब्वियसली ट्रेंड चेंज नहीं है, सिर्फ और सिर्फ लेवल्स चेंज हैं। आज का रेजिस्टेंस है चौबीस डॉलर नब्बे सेंट का।
और आज का सपोर्ट है चौबीस डॉलर चौबीस सेंट का। ट्रेंड वीक ही बना हुआ है, ट्रेंड में कोई चेंज नहीं है। गोल्ड और silver दोनों का ट्रेंड वीक ही है। वैसे आज मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज नंबर है यूएस की तरफ से, सवा सात बजे नंबर्स आएंगे। एक बजे जर्मनी के मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज नंबर आएंगे और दो बजे ब्रिटेन के मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज नंबर्स आएंगे। तो ध्यान रखिएगा, ये सारे टाइमिंग मैंने आपको इंडियन टाइमिंग के हिसाब से दिए हैं। बाकी अगर आपने Twitter और Telegram पे मुझे फॉलो नहीं किया है कर लीजिए, सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। अच्छा, दो काफ़ी लोगों ने कमेंट किया नीचे आ, कल के वीडियो में कि Telegram लिंक चल नहीं रहा है। अगर आप Telegram के लिंक से नहीं जा पा रहे हो तो Telegram पे Arafat commodity A R A F A T C O double M O D I T Y ये सर्च करेंगे आपको Telegram पे तो मेरा चैनल मिल जाएगा। जेन्युइन वाला चैनल ही ज्वाइन कीजिएगा, ऑलमोस्ट थर्टी फोर हंड्रेड उसके अंदर मेंबर्स हैं अभी फ़िलहाल। मेरे नाम से काफ़ी फेक चैनल्स भी चल रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा। बाकी पेड सिग्नल्स के लिए व्हाट्सएप नंबर आपकी स्क्रीन पे है ही, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में भी है। चलिए silver के लेवल्स हो गए, ऑयल पे चलते हैं। यह है crude oil, फाइनली आज भी चल रहा है, रुका हुआ नहीं है। एक सौ दो बहत्तर के आसपास चल रहा है। रेजिस्टेंस में थोड़ा सा एक चेंज है, थोड़ा सा चेंज है रेजिस्टेंस में एक एक सौ तीन डॉलर अस्सी सेंट और एक सौ तीन डॉलर अस्सी सेंट का रेजिस्टेंस है। One o three point eighty is resistance. इसके ऊपर जाता है और सस्टेन करता है तो एक सौ पाँच डॉलर तक जा सकता है। एक सौ एक पचास सपोर्ट है, इसके नीचे निकलता है और सस्टेन करता है तो सौ डॉलर और सौ डॉलर से नीचे भी जा सकता है। फिलहाल वीक जोन में ही है तो ख्याल रखिएगा। यूरो पे आते हैं जिसके अंदर बहुत जुल्म हुआ है कल because of dollar index. Dollar index ने तो इसकी सारी गेन्स ही एक एक बार में ही ख़त्म कर दी। वो कहते हैं सौ सुनार की और एक लोहार की। तो जब कल Dollar Index बढ़ रहा था वही वाली कहावत याद आ रही थी, look first then leap. And पता नहीं क्यों आया, नॉर्मली तो आता नहीं है। आज का रेजिस्टेंस है आठ सौ अस्सी का, ये रहा आपका रेजिस्टेंस। सपोर्ट है भाई साहब आज का सात सौ नब्बे का। ट्रेंड हो चला है इसका वीक, तो ख्याल रखिएगा। और आज फ्राइडे है तो कोई भी पोजीशन होल्ड करने से पहले दो बार सोच लीजिएगा। मंडे के लिए कोई भी पोजीशन होल्ड ना करें। और नमाज़ पढ़ रहे हो तो मेरे लिए दुआ भी करें और दुआ में मुझे याद रखें। यह है ब्रिटिश का पाउंड, चल रहा है तीस बीस, ये भी है वीक जोन में, इसका भी रेजिस्टेंस हो चला है चेंज तीस साठ।
सपोर्ट है उनतीस नब्बे, ट्रेंड है वीक। फिलहाल ऑलमोस्ट सारी चीज़ें वीक जोन में ही है। तो पहले आप देख लेते हैं क्या बिटकॉइन भी वीक जोन में है, जानने के लिए देखिए चलते हैं। यह है बिटकॉइन, चालीस हज़ार सात सौ पचास का सपोर्ट था कल, चालीस हज़ार सात सौ पचास हुआ यहाँ पे ब्रेक। ब्रेक होने के बाद तकरीबन हज़ार डॉलर नीचे चला गया था, ये अभी भी वीक जोन में ही है। रेजिस्टेंस है इसका इकतालीस हज़ार सात सौ पचास, सपोर्ट है इसका उनतालीस हज़ार तीन सौ पचास। बिटकॉइन का ट्रेंड है वीक, तो ख्याल रखिएगा। अब आ जाते हैं बिटकॉइन के छोटे भाई एथरम पे। एथरम में तीस बीस का सपोर्ट था कल, तीस बीस कहाँ टूटा, ये टूटा तीस बीस और तकरीबन उनतीस चालीस तक चला गया था। ये भी वीक जोन में चला गया है। रेजिस्टेंस आ गया है तीस छियासी का, सपोर्ट आ गया है उनतीस सौ बीस का। इसका भी ट्रेंड हो गया है वीक, तो ख्याल रखिएगा। बाकी आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, पुराने हैं तो ज़रूर लाइक और कमेंट कीजिएगा। पेड सिग्नल्स के लिए व्हाट्सएप कर सकते हैं मुझे, व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। कल वीकली एनालिसिस का वीडियो आएगा तो कल ज़रूर देखिएगा वीडियो। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।